नमो नमो निरंजनम नमस्कार गुरुदेवता, वंदनम सर्व साधवा, प्रणामं पारांगतः। गुरु ब्रजेश को सुमिर के गौरी पुत्र गणेश, जय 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 मां भारती, जय जय भारत देश। आज भारत माता तुम सुखदाता, है जगत्रातारी नाम तुम्हारी, मैं गुण गाता तुम्हें मनाता, हो विख्याता अमित उदारी। और क्षमा तुम्हारी है महतारी। अरे जब जब पड़ो विपत्ति को भार, नामी शेर भय ते भारत में, हुई गए सीमा पर बलिहारी। एटा जिला गांव का सोने में ऐसे ही भय नीरेश कुमार। अरे फौजदार फौजी के बेटा, प्रेमवती के राजकुमारी। दोस्तों, आज मैं अमर शहीद श्रीमान नीरेश बाबू के जीवन शैली की ओर प्रकाश डालता हूं, जो हंसते हंसते अपने भारत मां की पवित्र भूमि पर जिन्होंने अपने प्राणों को भी न्योछावर कर दिया, उस अमर शहीद नीरेश यादव की पवित्र गाथा मैं ये राधा रानी कैसेट के द्वारा आपके पास तक पहुंचा रहा हूं। मैं रतन कुमार शास्त्री, पूजनीय गुरुदेव सम्मानित श्री स्वर सम्राट श्रीमान ब्रजेश कुमार शास्त्री जी का शिष्य हूं। जिस बबर शेर का जन्म एटा जिला गांव का सोने में ऐसे ही भय नीरेश कुमारी। है फौजदार फौजी के बेटा प्रेमवती के राजकुमारी। सम्मानित श्री फौजदार सिंह के पुत्र जो नीरेश यादव हुए। और ऐसा ही नहीं, अरे बेटा तीन जने मैया ने हो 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 बेटा तीन जने मैया ने, घर में एक जनी सुकुमार। बाबुल फौजदार यादव ने इनसे करो अलौकिक प्यार। प्रेमवती मैया के उदर से तीन पुत्रों का जन्म हुआ, श्री नीरेश यादव, अनिल कुमार, करमवीर उर्फ कोकाराम। जो ये तीन भाई थे, इनकी एक बहन थी जिसका नाम था राजमाला, जिसकी शादी अवागढ़ के पास ग्राम कटेलिया में की गई। और ऐसा ही नहीं, दिन जन्म भव तो नाहर को धरती तल की गई दहलाए। अरे भारी खुशी मात के दिल में सब ही शकुन पड़े दिखलाई।
सन उन्नीस सौ चौहत्तर में नीरेश यादव जी का जन्म डिस्ट्रिक्ट एटा के थाना बागवाला क्षेत्र के पवित्र ग्राम कासोन में जो प्रेमवती मैया के उधर से हुआ। बजी बधाई तब द्वारे पे, घर में भय मंगलाचार। प्रेमवती मैया ने पालो निज बेटा से करो दुलार। अरे सियाने भय खेले आंगन में, तब स्कूल में दे बिठाई। और शिक्षा पाई शेर इंटर तक, भर्ती भय फौज में जाई। तीस अगस्त सन उन्नीस सौ तिरानवे में बी आर ओ आगरा से देश सेवा में भर्ती हुए और इनका प्रशिक्षण रानीखेत उत्तराखंड में हुआ। यूनिट कुमाऊं रेजिमेंट सोलह के अंतर्गत इनकी प्रथम पोस्टिंग बनबसा में हुई। उन्नीस अप्रैल सन उन्नीस सौ छियानवे में इनकी शादी ग्राम संतोषपुरा जो डिस्ट्रिक्ट मैनपुरी में पड़ता है वहां से हुई और सन उन्नीस सौ छियानवे में ही ये कुश्ती के महारथी बने हैं। ऐसा ही नहीं, कुश्ती लड़ी अजब शानी की, आदत पड़ गई थी पहलवानी की। अरे तब थी देह भरी जवानी की, पीर जवानी की, भरी जवानी की, ए नहीं शंका दिल अभिमानी की।
साथियों, बबर शेर नीरेश बाबू जब वी आर ओ आगरा से देश सेवा में जब भर्ती हुए, उसके बाद जब इनकी दूसरी पोस्टिंग अरुणाचल प्रदेश में हुई, आरे चाइना अरुणाचल प्रदेश में बर्फ ही बर्फ पड़े दिखलाई, भीषण सर्दी पड़े वहां पर अपनी पोस्टिंग लई कराई। अरुणाचल प्रदेश में जहां बर्फ ही बर्फ है, जिस जगह पर भीषण सर्दी पड़ती है, शेर नीरेश यादव जी ने द्वितीय पोस्टिंग अपनी अरुणाचल प्रदेश में कराई। लेकिन एक दिन की बात बताऊं, फंस गयो पैर बर्फ में जाई। विषम स्थिति में नार ने अपनी शक्ति दई लगाई। जिस जगह बर्फीली चट्टानों में बर्फीली चट्टानों में जहां दरारें पड़ जाती हैं, एक दिन का पैर एक दरार के अंदर फंस गया। पैर को खींचते खींचते वो दशा हुई जब ये अपनी कमर तक उस बर्फ के अंदर चले गए। लेकिन बजरंगी के हते पुजारी हनुमत रक्षा करी अपार, से जान बची ना हर की रक्षा करी श्री करतार। वीर बजरंग बली के ये बहुत बड़े पुजारी थे, धर्म कर्म करने में बहुत आगे थे, इसलिए भगवान ने उस समय इनकी रक्षा अरुणाचल प्रदेश में बर्फ की पहाड़ियों पर की। और उस जगह तीन साल तक रहे वहां पे, रक्षा करी देश की भाई। अरे सन उन्नीस सौ निन्यानवे में पोस्टिंग भई सुनो चितलाए। उस जगह पर भारत मां की रक्षा करते हुए जब इन्हें तीन साल व्यतीत हुए, सन उन्नीस सौ निन्यानवे में तीसरी पोस्टिंग इनकी तंगधार सीमा जो भारत और पाकिस्तान की जो पड़ती है, तंगधार सीमा भारत और पाकिस्तान की पड़े दिखाई। बड़ी खुशी से तब नाहर ने अपने डेरा दे लगाई। जो तंगधार सीमा भारत और पाकिस्तान की है, जो ये बड़ी ही कट्टर जगह है, और जिस जगह पर एक नहीं अनेकों वीर जवानों के आतंकवादी सर काट करके ले गए। जहां घुसपैठी पाकिस्तानी वीरों के लिए शीश कटाई, और वहां पे ड्यूटी करी शेर ने, शंका करी काल की नाई। अरे आखिर योद्धा भारत मां को नहीं दिल में कियो विचार, अपनी लगन और शक्ति से देश की सेवा करी अपार।
सम्मानित श्री नीरेश बाबू देश भारत की रक्षा करते हुए सन दो हज़ार छह में जब ये ग्लेशियर पहुंचे, दो हज़ार छह से आठ तक ग्लेशियर में रहे। उसके बाद दो हज़ार आठ से दो हज़ार ग्यारह तक ये कानपुर में रहे। फिर दो हज़ार बारह में इनकी पोस्टिंग दोबारा फिर अरुणाचल प्रदेश में हुई। जिस जगह पर एक बार जाने के बाद दोबारा कोई भी जवान जाने की हिम्मत नहीं करता, लेकिन बबर शेर नीरेश ने दोबारा अपनी पोस्टिंग जब अरुणाचल प्रदेश में उन बर्फीली पहाड़ियों पर कराई है, इस वीर का हम वर्णन किन शब्दों में करें। अरे कैसे सागर के पानी को हम गागर में दे भराई, या सूरज को दीप दिखावे तो ये दाग हमें लग जाई। ऐसे वीर पुरुष की गाथा रतन कुमार रहे दर्शाई। गुरु ब्रजेश की अनुकंपा से कीर्ति जग में रहे बढ़ाई। प्रेमवती मैया को प्यारो, फौजदार को राजकुमारी। अरे सुत नीरेश देश की सेवा में हरदम रहते तैयार। कर में रक्षा भारत माँ की, अपनी कमर कसे हथियार। दृढ़ साहसी बुद्धि में आगे अपनो कदम न धरो पिछारी। दोस्तों दो हज़ार पंद्रह की जब वो घड़ी आई, वीर नीरेश बाबू का तबादला कारगिल में जहां टाइगर हिल की पवित्र चोटी है, उस टाइगर हिल की चोटी के पास द्रास सेक्टर नाम की एक चोटी है जो पाकिस्तान की सीमा पर है, जिस पहाड़ की ऊंचाई लगभग सत्रह हजार एक सौ चौहत्तर फीट की है, जो एशिया का प्रथम और विश्व में इसका दूसरा स्थान है, जहां सर्दी बहुत अधिक पड़ती है, जिस जगह का तापमान जीरो पॉइंट छियालीस डिग्री माइनस में है। और ऐसा ही नहीं, एक कुल्ला करे वीर पानी को, वो भी भ्रात बर्फ बन जाई। ऐसी दशा भ्रात सीमा की, वहां पे वीर रहे हरसाई। हेली द्वारा आना जाना हो, हेली द्वारा आना जाना नहीं, पेड़ पड़े दिखलाए। छह छह दिन की रोटी खाकर अपनो जीवन रहे बिताई। शाम की रखी हुई रोटी सुबह को यदि हम अपने घर पे खाते हैं तो हम लोग ये कहते हैं कि ये बासी रोटी है, इसे हम नहीं खाएंगे। लेकिन हमारे भारत के वीर जवान, धन्य है तुम्हारे बलिदान को, जो छह छह दिन की रखी हुई रोटियां पाक की सीमा पर जो बड़े ही प्रेम से खा जाते हो।
ये हमारे जीव वीर जवानों का बलिदान जो हमारे देश की पवित्र सीमा पर हंसते हंसते अपने प्राणों को न्यौछावर कर जाते हैं। और सम्मानित श्री नीरेश यादव जी को हमारी पवित्र सेना के द्वारा कई एक मेडल भी प्राप्त हुए थे। अब आई बारी मेडल की, जो सेना से मिले खिताब। अरे प्रथम वरीयता थी रे यूनिट में कुशल बहादुर को प्रस्ताव। बैट लिफ्ट कुश्ती बॉक्सिंग में अति प्रवीण नीरेश कुमार। अरे बने ब्रिगेड चैंपियन योद्धा रतन कुमार कहीं विस्तारी। भैया वीर पुरुष की सुंदर गाथा सुनो यंगारी है। वीरन वीर पुरुष की सुंदर गाथा सुनो यंगारी है। अरे सुनो यंगारी है भ्रात मेरे, सुनो यंगारी है। भैया वीर पुरुष की सुंदर गाथा सुनो यंगारी है। दोस्तों ध्यान रखना, श्री नीरेश यादव जी को जब प्रथम वरीयता यूनिट में मिली, जिस यूनिट में आठ सौ जवान होते हैं और आठ यूनिट को मिलाकर के एक ब्रिगेड बनता है, और ये थल सेना ब्रिगेड के चैंपियन बने। बैट लिफ्ट कुश्ती और बॉक्सिंग के ये महारथी थे, इसलिए इन्हें ब्रिगेड चैंपियन कहा गया।
सभापति, थल सेना अध्यक्ष समिति एवं चीफ ऑफ आर्मी की तरफ से इन्हें प्रशंसनीय पत्र और कई मेडल भी प्राप्त हुए। ऐसा ही नहीं, आरे कहां तक की वर्णन करूं शेर को, मोसे कहत कही नहीं जाए। और जब तक सूरज चांद रहे ये कीर्ति चली जगत में जाई। आरे छाए सुख के बादल भैया, फिर दुख घड़ी पहुंच गई आई। और रहने भयानक धीरे फागुन की हाथे हाथ न दे तू दिखाई। अरे गश्त लगाई रहे तो सीमा पे तीन जवान संग ले जाई। और पड़ी दरार बर्फ पहाड़ी में सिलिया गिरी धरन पे आई। जहां द्रास सेक्टर में पाक सीमा पर तीन जवानों को साथ लेकर ये गश्त लगा रहे हैं। रात के जब बारह बजे हुआ ऐसा, बर्फ पहाड़ी में जब दरार आई, बर्फ की बौछार होने लगी, सिलियां टूट टूट करके जब जमीन पर गिरी हैं, दब गए नहर का सुन वाले अपने दीने प्राण गमाई। और अमर शहीद भय सीमा पे बारह बजे रात के भाई। अरे एक फरवरी थी भारत में भय शहीद नीरेश कुमारी। और मिली खबर जब सब जवानन को रण में भी तो हाहाकारी।
और बर्फ के अंदर लाश दबी थी, भैया लीजी बाहर निकाली। और दई सूचना सी ओ आर्मी अनुज भ्रात जो अनिल कुमारी। एक फरवरी सन दो हज़ार अठारह में नीरेश यादव जी उस पाक और भारत की सीमा पर शहीद हुए। जवानों ने इनकी लाश को बर्फ से बाहर निकाला। सी ओ आर्मी के द्वारा जब ये सूचना इनके अनुज भ्रात जो अनिल कुमार थे उनको जब दी गई, जब ये खबर पूरे गांव में फैली है, अरे फैली खबर सभी नगर में, दुखी भये सब रिश्तेदार। और दैया चाल पड़ो आंगन में, रोई रहो पूरो परिवार। एक फरवरी को वीर पाक और भारत की सीमा पर जब शहीद हुए तो इनके पार्थिव शरीर को थैली में रखने के बाद सत्रह हजार एक सौ चौहत्तर फीट की ऊंची चोटी से नीचे लाया गया। दो फरवरी सन दो हज़ार अठारह को एरोप्लेन के द्वारा लाश को लेकर के आर्मी के जवान जब दिल्ली में आए तो हुआ ऐसा, तीन फरवरी की बेला में दिल्ली लाशी पहुंच गई आई। अरे दई सलामी सब सेना ने अपने अपने शीश झुकाई। तीन फरवरी दो हज़ार अठारह को जब दिल्ली में आर्मी के सभी जवानों ने उस परमवीर को जब सलामी दी है, सभी कार्य वहां पूर्ण कराए जो थे सेना के व्यवहार। अरे लाशी बंद करके बक्सा में डारे इत्र पुष्प के हार।
बड़े ही सम्मान के साथ पूर्ण सामग्री के द्वारा जब इनके पार्थिव शरीर को एम्बुलेंस में रखने के बाद चले, एम्बुलेंस में लाश धराई, फिर आगे लई सीधी लगाए। चार फरवरी की बेला में पहुंची लाश नगर में आई। चार फरवरी दो हज़ार अठारह को जब इनकी लाश कासोन गांव की पवित्र भूमि पर जब आई है, नगर निवासियों ने जब सुना है, सभी देखने के लिए भागे। रिश्तेदारों को जब यह सूचना मिली है, हाल बेहाल हो गया। ऐसा ही नहीं, अरे निशा भाई जिंदगी निशा की, नैन अंधेरिया सी गई छाई। अरे देखी लाश के निज सैया की, धरती गिरी तमारो खाई। जगी मूर्छा जब मैया की, धरती हाथों मार दे आई। अरे बिंदी छूट गई थी माथे की, चुरियां छार छार हुई जाई। प्राणन प्यारे कंठ हमारे, निकमोई लीजे संग लगाई। अरे लला सचिन और बेटी राखी, मुंह पे कंथन राखी जाई।
अरे धरती मैया ठोर दे हमको, तोई में ठाड़ी जाए समाई। अरे कैसे वर्णन करूं मात को, पक्के महल दरारा खाई। आज मैया निशा अपने पति की लाश को देख करके बुरी तरह से विलाप करने लगी, कहने लगी, हे कंस, ऐसी हमसे कौन सी भूल बन गई जो इस तरह से मझधार में छोड़ करके हमें तुम चले गए। बेटा सचिन और बेटी राखी को मैं किस तरह से पालूंगी सैया। अरे देख लाश बबुला प्यारे की, बेटा सचिन की रोया कुलाई। अरे बेटी राखी निज बबुला की, नैनन अर्थी रही निहारी। बेटा सचिन ने जब अपने पिता की लाश को देखा, बेटी राखी, दोनों भाइयों ने जब अपने भैया की लाश को आता हुआ देखा है साथियों, अरे करमवीर अरे अनिल भ्रात ने देखी लाश भ्रात की आई। अरे कई जय हिंद सलामी दीनी, निज भैया को शीश झुकाई। अपने भैया की जब लाश को देखा, हाय हाय करिया जी बचपन की रोए, छाती लाश लई थी चिपटाई। अरे अब के बिछुड़े फिर कब मिली हो, ढूंढे कौन देश में जाई।
सबको छोड़ कहा को धाए, जग को मोह जाल बिसराई। अरे भुजा दाहिनी मेरी तोड़ी, भाभी विधवा दई बनाई। दोनों भैया अपने भाई की लाश पर नाना प्रकार से करुण क्रंदन करने लगे हैं। पिता फौजदार जी ने जब सुना कि मेरे पुत्र की लाश मेरे आंगन में आ चुकी है, दोस्तों हुआ क्या? अरे फौजदार बबुला ने जानी, सुत की लाश देख बिलखाई। हमसे पहले स्वर्ग सिधारे, मोकू लीजे संग लगाई। सभी परिवारीजन रुदन कर रहे हैं साथियों। अरे ताऊ चाचा बहना चाची, भैया सकल रहे थे भैराई। अरे जानी सुनी सोई उठी भागो, आखिन आंसू रहे बहाई। अरे सनी भतीजा शिवा भांजा, दोनों लला रहे थे बिलखाई। अरे सचिन करो संकल्प हृदय में, रक्षा करूं देश की जाई।
बेटा सचिन और बेटी राखी अपने परिवारीजनों को विलखते हुए देख करके हृदय में संकल्प किया कि हमारे पिता की मृत्यु नहीं हुई, बल्कि हमारे पिता देश भारत की सीमा पर शहीद हुए हैं। देश भारत की रक्षा करते करते अपने प्राणों की आहुति जो दे करके चले गए, इनका बलिदान कभी अधूरा नहीं होगा। अगर हमारे तन में जब तक श्वास रही, मैं देश भारत की सेवा करते रहेंगे। बेटी राखी, बेटा सचिन ने जब ये संकल्प किया है और मीडिया के सामने भी ये बात रखी, अपने पिता के बलिदान को हम पूर्ण करने के लिए पाक और भारत की सीमा पर देश की रक्षा करने के लिए जाएंगे। रोई रहे सबई पुरवासी, आखिन आंसू रहे बहाई। भारी भीड़ जुरी थी घर में, अरे भारी भीड़ जुरी घर अंदर, रोई रहे सब रिश्तेदारी। सभी परिवारी जन रोने में लगे रहे। कुछ समय तक नीरेश बाबू का पार्थिव शरीर घर पे रखा रहा। अंत में लाश को लेकर के जब पूर्ण तैयारी से आर्मी के जवान पार्थिव शरीर को लेकर के हरिश्चंद्रपुर चौराहे के पास में जब आए हैं, यहां वीर सेनानी अमर शहीद को सलामी दे करके इनका अंतिम संस्कार किया गया है। ऐसा ही नहीं, उस जगह का वर्णन मैं किन शब्दों में करूं। वीरेंद्र वर्मा क्षेत्रीय विधायक उनके पास पहुंच गए जाई। राजवीर जो नाम बतायो, दई सलामी पीर जाई।
पूर्व विधायक टीटू यादव डेविड संग पहुंच गए जाई। अरे सांसद राजू जो एटा के, करो प्रणाम वीर को जाई। अमित किशोर सलामी दीनी जो एटा के थे डी एम। अजब सिंह यादव जी आए, ब्रजेश आए एस डी एम। ब्लॉक प्रमुख जो पूर्व ब्लॉक प्रमुख जो सकीर से श्रीमान अजब सिंह यादव जी, वो ब्रजेश जो एस डी एम थे एटा से, इन सभी अधिकारी जनों ने जब इन्हें सलामी दी है, पुलिस कप्तान श्री अखिलेश चौरसिया, ग्राम प्रधान नागेंद्र उर्फ गुड्डू एवं पूर्व प्रधान श्री योगेश कुमार जी उस जगह पर मौजूद हुए। चिता जली जब धर्म वीर की हो, चिता जली जब परम वीर की, उड़ी उड़ी लूक आकाश जाई। तब एक गाय ने परिक्रमा करी, अपनी दीनी टीक लगाई। अरे धन धन बेटा भारत माँ के, अपनी दीनी शक्ति दिखाई। अरे देखी दशा सभी जनता में, जनता देखी गई है अकुलाई।
जिस समय वीर नीरेश की चिता जल रही है, एक गाय न जाने कहां से आ गई, उस चिता के चारों तरफ परिक्रमा किए। उसके बाद में शर को उठा करके जब डीक लगाई है, देखने वालों ने जब ये दृश्य देखा चकित रह गए। ऐसा ही नहीं, अरे चकित भय सब देखन वाले, धन धन वीर नीरेश कुमार। अरे अद्भुत शक्ति दई प्रभु ने, जनता हर्षित भई अपारी। देखी दशा सभी जनता नी हो, देसी दशा सभी जनता नी, देख की भ्रात गए ये कुलाई। अरे वीर पुरुष भारत के हुई गए, अपनी शक्ति गए दिखाई। वीर पुरुष की सुंदर गाथा गाय सुनाई रही रतन कुमारी। और गुरु ब्रजेश की अनुकंपा से कीर्ति जग में बढ़े अंगार। भैया अमर शहीदन के चरणन में रतन है बलिहारी। वीरन अमर शहीदन के चरणन में रतन है बलिहारी।
रतन है बलिहारी भ्रात मेरे, रतन है बलिहारी। भैया अमर शहीदन के चरणन में रतन है बलिहारी।